आज तक रेटियो, सुनता है सारा जहां सबका मालिक टेक, कर ले जा के चेक, सबका मालिक टेक तरह से देशों के बीच वार्ज छिड़ जाती थी और इस वज़े से काफी सारे जानी भी जाती थी और जब हमें लगा कि हम अब उन सारी चीजों से आगे बढ़ चुके हैं और वार हाज बीन तिंग ऑफ पास्ट क्योंकि अभी भी कई सारे देशों में डिफरेंसेज होती ह लेकिन चीजे बातों से सुलच जाती हैं जैसे इंडिया और चाइना या पाकिस्तान के बीच में भी डिफरेंसेज रही हैं पिछले दो-तीन सालों में लेकिन सारी चीजे जो है वो टेबल पर बात करने से सुलच जाती है अब हर देश के पास ही परमान हत्यार है सब कुछ है लेकिन मुझे ने लगता था कि कभी वार की स्थिती आएगी पर अब माहौल ऐसा बन गया है कि दो बड़े देश यानि रश्या और यूकरेन वार की सिचुवेशन में आ चुके हैं और पिछले चार-पांच दिनों से वहाँ पर जो तनाव चल रही है जो सिचुवेशन बन गया है वो काफी concerning है वहां के लोगों के लिए ही नहीं सिर्फ बलकि हमारे लिए भी क्योंकि एक तो यूकरेन के जो citizens है वो डर के माहौल में जी रहे हैं सताथी वहाँ पर loss of life, economy, infrastructure, सब कुछ हो रहा है जैसे हमने सुना भी था और आपने history book में पढ़ा भी होगा कि जो first world war है वो weapons पर लड़ी गई थी जो second world war हुई वो nuclear weapons पर लड़ी गई और हमेशा ये कहा जाता था कि अगर third world war कभी हुआ तो तो वो cyber war होगा या technology पर based होगा तो आज इस podcast में हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि इस पूरी situation में यानि अभी जो चल रही है situation उस पूरी situation में technology का क्या role है और क्या impact पर सकता है tech industry पर तो सबसे पहले मुंजिर आपने क्या कभी सोचा था कि 2022 में with all these education and history lessons behind us हमें ऐसा देखने को मिलेगा कि दो देश war की situation है नहीं मैरे तो नहीं सोचा था और जादक तर लोगों नहीं सोचा होगा कि अभी जितनी बड़ी बड़ी बाते होती है हर जगे और सारे countries है United Nations है और ब वाकई काफी सैड है ये देखना कि 2022 में अभी दुनिया कोरोना से काइदे से निकल भी नहीं पाई है और इतनी जाने गई हैं और अचानक से फिर अचानक से क्या मतलब चीज़ें चल रही थी बट हाँ फुल फ्लिजिट वार छिड़ चुका है और पर वार पे तो बातें चली रही है हर जगह बट हां तुम्हारे सवाल का जो जवाब है वो यही है मेरे लिए भी मेरा में मानना कि 2022 में अभी तो वार नहीं होनी चाहिए थी हो सकता कुछ डिले कर लेते थोड़े दिन के लिए क्योंकि इंसान को थोड़ा बफर टाइम तो मिलता क्योंकि इतनी ड तो इसमें अब एक वार की सिचवेशन तो ऐसा लग रहा है ना कि एक के बाद एक जो होते है ना मुसीबत हर जगह से आ रही है तो वैसा ही सिचुएशन बन चुका है मानस जो पहले दिन ही वार के पहले दिन ही हमने देखा था कि स्टॉक मार्केट में एक बड़ा जटका आया लोग कह रहे थे कि स्टॉक मार्केट में ब्लड बात चा चुका है तो उसी तरह का क्या विजिबल जटका टेक इंडस्ट्री पर भी पड़ा है इम्मेडियेटली तो मतलब यह नहीं कहूंगा कि मैं जटका अल्रेडी पढ़ गया है लेकिन अफकॉस जब इस तरह का वार सिचुएशन बनता है जब दो कंट्रीज हमने सामने आती है तो इंपाक्ट अक्रॉस इंडस्ट्रीज आपको देखने को मिलेगा यह नहीं हो सकत अन्यक्राइशन बहुत सारी कंट्री से वो खराब हो सकते हैं और इंको बहुत सारी चीजों से बैन भी किया गिया है यूरूपे कंट्री स्पेशली जो है काफी स्क्रिक्शन लगा रही है बट यूकरीन के लिए लॉस इंटर्म्स ऑफ एकॉनमी इंफ्रस्ट्रक्ट्टर जिसमें मैं tech infrastructure भी count कर रहा हूं जाहा देखने को मिलेगा और Ukraine जो है ना Ukraine का जिस the way their economy is right technology उसमें बहुत important role play करती है और ऐसे technology बहुत सारे लोगों को लगता है कि tech का मतलब सिर्फ products हो गया smartphones हो गया, semiconductors हो गया नहीं बट tech इसके आगे भी जाती है और आज की rate में जितने भी start-ups हैं, जितने भी enterprises हैं, सब में technology का एक बहुत important role होता है और Ukraine की tech industry उसकी तीसरी सबसे बड़ी industry यानि economy में एक major part जो है उनकी tech industry play करती है और एक start-up hub की तरह Ukraine बनना चाहरा था, काफे साथा plans थे उसके start-up ecosystem को grow करने के, और वहां के जितने भी start-ups थे, वो सब कही न कही technology driven थे, और मालब इंडिया में भी है, there is no rocket science behind it, आज की रिट में आप इंडिया हैं भी देख लो हर एक start-up के आगे वो finance start-up नहीं है, वो fintech start-up है education start-up नहीं है, edtech start-up है in fact, media में भी technology बहुत यूज होती है, healthcare में भी बहुत यूज होती है तो वहां के लिए वो जो ecosystem था, Ukraine के लिए वो बहुत ज़ादा important था, और जो यह tech community है वो definitely इससे काफी ज़दा तरीके से hit होगी because see, there is a chance कि हो सकता है, कल को अभी भी बाच्चीत के तरू कोई रास्ता निकल आए, हफ़ते-दस दिन के इस agitation के बाद यह जो पुरा मसला है, पुरा प्रब्लम में वो solve हो जाए वो और रुख जाए, नहीं हो situation इससादा खराब, लेकिन जो loss उसमे होगा ना, इन 10 दिन में या 15 दिन में जो loss होगा, उससे recover करने के लिए industry को, individuals को सालों साल लग जाएंगा और यह हमने पहले भी देखा है तो उस लियाज से definitely कहीं न कहीं तो tech industry है, वो hit ज़रूर होगी तो मानस आपने बिलकुल सही कहा कि tech industry जो है यूकरेन की एकनॉमी में third position holder है और वहाँ पर बहुत सारे startups भी built up हुए है, जैसे Grammarly जो की writings और communications के लिए most used application है दुनिया भर में हर कोई उसका use करता है, उसकी जड़ है यानि उसका जो base है वो भी Ukraine रहा है, अलाकि उसके जो staff है दुनिया भर में मौझूद है, लेकिन एक असर तो पढ़े गाई ना, क्योंकि उसके roots तो Ukraine में based है तो आपके हिसाब से कितना असर पढ़ेगा इस war का इन सारी companies, especially जो वहाँ की हैं, companies बहुत ज़्यादा फ़रक पढ़ेगा अभी भी आपको बोलाना की चलो ग्लोबल एक नीम बन गई है across world लोग इन इस platform को यूज़ करते हैं application को यूज़ करते हैं इसलिए मैं पता है ना, बट ऐसे कितनी सारी companies हैं, जो वहाँ पे household names हो उन सब पे impact definitely पढ़ेगा आपकी जब इस तरह की और situation बनती है, तो पूरी industry disrupt होती है, ऐसा नहीं कि एक या दो आप disrupt हो रही है और उनके जो पूरे roots हैं एकदम आपकी foundation बिल जाती है, आपको यह आपको start from the scratch और काफी ज़्यादा इस तरह के इनका स्थ कुछ response भी आया था awareness spread कर रहे हैं आपको ना यह भी ensure करना होता है कि globally एक right message जाए क्योंकि इस situation बहुत सारी misinformation भी spread होती है उसके बारे में बात करेंगे बट यहाँ पर उस लिहाद से बहुत important हो जाता है सिर्फ चलो ग्राल्डी तो एक Ukraine से उसके roots है जो भी है बट जितनी बड़ी companies है माले जो गूगल हो गया, snap हो गया इन सबके भी तो work forces है ना Ukraine में इन सबके भी तो offices है उक्रेन के अंदर तो उन लोगों के employees के लिए उनकी पूरी workforce के लिए उस लिए से भी काफी concerning situation है यह क्यों मुंजर? मालब I think as a tech industry के लिए भी this is going to be a very tricky phase हाँ, बिलकुल क्योंकि यह ऐसी अभी ऐसा समय चल रहा है उक्रेन तो उक्रेन दुनिया भर की टेक कंपनिया है यह बास है कि उक्रेन से बहुत सारे tech entrepreneur निकले हैं वहाँ से कई सारी companies निकले हैं अभी का यह है कि जो टेक कंपनिया है उन पे बहुत बड़ा असर पड़ रहा है consequences अभी पता नहीं चलेंगे आने वाले समय में बहुत चीज़ें होंगी for example अभी तो इन लोगों को यह दिकत सबसे जो primarily वो यह हो रही है कि किस का side ले ठीक है पहले तो यह है कि किस की तरफ जाएं Ukraine की तरफ जाएं या Russia की तरफ जाएं Russia में इनका सबसे ज़ादा सबसे ज़ादा नहीं कह सकते हैं मतलब बड़ा user base है Ukraine छोटी सी country है बट अब इस ground पे यह direct तो नहीं जा सकते है Facebook से यह expect किया जा सकता है कि वो थोड़ा Russia की तरफ रुख कर ले या फिर उनके साथ फोड़ा सा मतलब वहां content ban वगरा ना करे बट अगेन फिर यह आ जाती है कि Facebook company कहां के है US की है US और Russia में कितना ज़्यादा fight हमेशा चलता रहता यह सब को पता है Facebook अगर चाहे भी कि हम Russia की users को बिलकुल नाराज ना करें वहां अपनी services block ना करें तो वो ऐसा नहीं कर सकता है क्योंकि फिर चुकि company US के रहना तो US में यह उसे बले आप user कहीं से बटो लोग तो यहां भी दिक्कत होगी उसे तो अभी मुझे लग रहा है कि अभी आप मतलब जितने content band या content block या फिर Google Maps पे कुछ slow कर देना या फिर live location नहीं तो सब कुछ आधा धूरा सा है मतलब मुझे ऐसा feel हो रहा है कि बस ये लोग कोशिट कर रहे है कि जल्दी ये खत्म हो जाए तो हम normal सब कुछ कर लें अभी थोड़ा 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 इन्होंने कुछ किया अभी भी किसी company का धीरे धीरे हाँ कि ये कर रहे है बढ़ी भी कुछ ऐसा नहीं किया है कि हमने Facebook को Facebook नहीं announce कर दिया कि हमने रशिया से Facebook ब्लॉक कर दिया नहीं हुआ अभी कुछ आए ना कि सारे लोग फोकस हैं अभी अभी जब हम बात करें तो अभी खबर यह आए कि YouTube जो है वो रशिया के दो prominent news channel को अपने platform से ब्लॉक कर रहा है तो कुछ bold move लिए भी जा रहे है लेकिन मोटे तोर पे मुझे लगता है कि जैसा जितना immediate quick response इन कंपनियों को दिखाना चाहिए था जो हालात वहाँ है देख करके कीव में भी अब शुरू हो रहा है कुछ समय में हो जाएगा वहाँ काफी late से हो रहा है अभी और भी quick होना चाहिए बहुत political pressure के बाद है आपने खुछ से responsibility नहीं ली आपका first जो step होना चाहिए था और आपको सीखना चाहिए मतलब यूएस capital पर भी हुआ था election के बाद आप नहीं किया था misinformation spread हुई थी ना वहाँ पर भी उसके बाद आपको करना पड़ा और आपने आके apologize भी करा था ने भी आके बोला था कि हमें better तरीके से handle करना चाहिए था तो फिर इस बार आपने क्यों नहीं किया इस बार जब इतना political pressure पड़ा इन सब US tech giants के उपर तब जाकर अभी भी बातें चल रही है कि हाँ ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं मैं तो कहता हूँ बलकि एगर थोड़े समझदार होते हैं इसको ऐसा न उपरचुनिटी देखते हैं आप सबकी image कहीं ना कहीं टाडश हुई है ना over the last two-three years misinformation को लेके या बहुत सारी लग-लग चीज़ों को लेके तो शायद आप इसको एक opportunity देखने हैं था खुद के revival के लिए कि हाँ यहाँ पर हम responsible बनेंगे लोग भी बोलते कि यार चलो facebook ने बढ़िया किया या twitter ने बढ़िया किया और अरब spring का जैसे example दिया जाता है 2011 I guess हाँ 2011 के बाद तो उसमें जिस तरीके से social media platform को utilize करके इतना बड़ा जो कहते हैं movement इतना बड़ा movement शुरू हुआ कि history में लिखा जाता रहेगा और हर generation उस चीज को Arab Spring को जानेगी कि ऐसा भी हुआ था social media ने कितना बड़ा उसमें role play किया था तो उस चीज को repeat करने का मौका था इनके पास कि Ukraine पे Russia ने attack कर दिया है full-fledged war छिड़ चुकी है 2022 में और आप digital space पे एक तरह से आपकी monopoly है दो-तिन companyों की monopoly है तो आप चाहते तो इस जो attack इसको कई basis पे basically जो digital space में जितने misinformation फैलाए जा रहे है या फिर जिस तरीके से movement चल रहा है तो इसकी नौबत नहीं आती की Ukraine बैठ करके IT army बना रहा होता ठीक है वो भी Ukraine भी जब IT army बना रहा है तो उसका भी target यह है कि पहली चीज़ तो की Russian website को है करना और यह सब करना यह तो उनका अपना है ठीक है यह मैंने ही कह रहा कि take company आप करना चाहिए था जो Ukraine ने IT army करके बनाई है उसका यह भी काम है कि जितने misinformation फैल रहे हैं उसको भी रोखना ठीक है तो कम से कम आप being a social media giant tech giant आप यह तो कर सकते हो कि नहीं अगर ऐसा हुआ तो इस ground पे हम services block कर देंगे ठीक है या फिर हम Ukraine के लोगों की मदद करेंगे किसी भी तरीके से for example अभी Starlink कल पर सो उन्होंने Elon Musk से मदद मांगी थी और भेज दिया Starlink भेज दिया मतलब उसका जो terminal है Elon Musk में एक दिन में ही उन्होंने quick response दिखाया और भेज दिया हाला कि खुद से नहीं किया उन्हें मदद मांगनी पड़ी बट फिर भी quick response का एक दिन में example उन्होंने set किया मैं वही बोलने वाली थी जवाब बोल रहे थे कि इन्हें rapidly कुछ action लेना चाहिए क्योंकि जैसे ही वहाँ Vice President ने Elon Musk से मदद मांगी तो उन्होंने कोछ देरी नहीं दिखाई और तुरंट वहाँ पर Starlink की जो services है वो मतलब चालू कर दी तो उन्होंने टर्मिनल्स भेज़ दिया और उनकी satellite तो देखो ऐसा है कि satellite तो खेर all over अपना cover करी लेगा बड़ जो टर्मिनल जो use करने की equipment वो भेज़ दिया वहाँ तो अब use किया जा सकेगा वहाँ आराम से और लोगों की मदद मिलेगी तो वाकिए बड़ा अब ही मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी जहां पर यह बताया भी जा रहा था कि electronic appliances जैसे की AC refrigerator जिसकी जरूरत हमें सबसे ज़्यादा गर्मियों में पढ़ती हैं उनके prices में अच्छी खासी hike भी देखने को मिलेगी क्योंकि raw materials और crude oil की जो prices है औरड़ी बहुत तेजी से ब appliances का जो market है यह हमने देखा है पिछले देड़ दो साल में already कोई बहुत smoothly or seamlessly run नहीं कर रहा है यहां पर काफी सारे दिक्कते हैं इन्हें face करने को मिली है components वगेरा जो है उसका एक genuine shortage था production supply का भी इशू था और covid की वाज़े से situation थोड़ी खराब होगी थी इस वाज़े से आप इस situation बन जाती है जहां पर फिर से एक बार आपका supply का issue होता है क्योंकि देखो यूक्रेन जो है copper for example एक जो material है बहुत सारे appliances में use होता है वो यूक्रेन उसका major source है तो अगर इस situation रहती है तो उसकी वाज़े से copper का mileage नहीं आपाता तो आपको impact price में देखने को मिलेगा crude oil के prices बढ़ गए है stock markets मैंने देखा है अल्रडी बहुत हल चल चल रही है काफी markets crash हो रहे है impact देखने को मिलगर आपको अलगर है economy पे तो यह सब indirectly आपके जो appliances की cost है उसको भी उस पर भी reflect करेगा कितना reflect करेगा वो में वक्त बताएगा कि माली जे 10% होता है 20% होता है experts जो कह रहे ह मेरे लिए या मुंदर के लिए यहां बैटके प्रेडिक्ट करना इस चीज को काफी मुश्किल है हम लोग बस situation को monitor कर सकते हैं कि कहां तक direct consumers पर impact पड़ेगा but yes some कुछ ना कुछ तो impact आपको देखने में मिलेगा ही मिलेगा मतलब एक तरह से इंडस्ट्री अल्रडी शॉटेज से सफर रहे थी और इस पर जो अब ये जो situation हाई है आपने शुरू में बात कही थी आपने कहीती है मुंदर ने कहीती स्टायत की थोड़ा साना सबरी कर रहे थे मतलब अगर करना भी था situation में जाना भी था क्योंकि हम पि करने वाले थे शुरू में आरहे थे और उसमें अपने वार सिट्वेशन क्रियेट कर दी तो आपका आप क्या गड़े से निकल रहे था है आपने रिए तो आपको देखने को मिलेगा तो अब एक ब्रेक ले लेते हैं अचा ठीक ठीक अब एक ब्रेक ले लेते हैं मंज़र और उसके बाल फिर हम वापस डिसकास करेंगे कि और क्या-क्या इंपाक्ट पढ़ रहा है इस वार का तो आप कहीं मत जाईएगा सुनते रहे ये सबका मालिक टेक only on आज तक बेडियो कमाते हैं लेकिन बचा नहीं पाते बचाते हैं तो उससे कमा नहीं पाते शेर की चाल निवेश का हाल बाजार का तमाशा एकोनमी की भाशा बॉंड बीमा सोना चांदी सबकी होती है बात बचाते रहो नारे के साथ हर शानिवार नितिन ठाकुर के साथ कीजिये मुलाकात अपने मनी मैनेजर से मेरे पासना काम बहुत है और आखें मेरी हमेशा ओक्युपाइड रहती है ओफिस में स्क्रीन देखो ड्राइफ करते हुए सडक देखो फिर घर आकर खाना बनाओ पर कान मेरे फ्री रहते हैं इन कान से भी मैं बहुत काम करती हूँ मास्क टिकाती हूँ, चश्मा लगाती हूँ और सुनती हूँ आज तक रेडियो क्योंकि पॉड़कास की बात ही अलग है आप भी सुनकर देखो आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां स्वागत है आपका ब्रेक के बाद आप सुन रहे हैं सबका मालिक टेक और मैं हूँ आपकी होस्त सिमरन तो आज के इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं कि किस तरह जो यूक्रेन और रश्या के बीच जो सिचुएशन आ गई है उसका टेक इंडस्ट्री पर क्या असर पड़ेगा तो मुन्जिर ना सिर्फ आप कंपनीज पर असर पड़ेगा पर कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि स्मार्टफोन इंडस्ट्री जो है वो भी तो इससे हिट होगी क्यूं? बिलकुल और बहुत बहुत ही बुरा होने वाला है अभी जो वह चल रही है ना इसका कॉंसिक्वेंसे इस स्मार्टफोन इंडस्ट्री या फिर एंटायर जो जो इंडस्री जो चिप पे डिपेंडेंट है जैसे आटो हो गया या फिर एक बार तो हमने पॉडकास्ट भी चिप शॉटेज पी किया ही था तो उसमें हमने काफी डीटियल से बताया था कि चिप कहां कहां लगाया जाता है एक धाड़ना होती है ना कि चिप स्मार्टफोन में ही लगाया जाता बट डेली की समझ लो कि मेरे जिंदगी में तो 90% जो चीज़ें होती है लाइफ में उसमें चिप लगा हुआ होता है सो कहने का मतलब यह है कि युकरेन में निवाण स्बस्दダब बनाए जाते है नियोण गैस जो हता है अट नियोण गैस जो हता है वो सेमी कंडकर्टर चिपसिट बनाने के लिए बहुत एहम रोल प्ले करता है अब समस्या यह है कि युकरेन अंडर अटैक है युकरेन पे आटैक हो रहा है वार चल रहा है, उक्रेइन के हालत खराब है, तो क्या होगा, consequences clear है, अब ऐसा नहीं है कि उक्रेइन ही सिट नियॉन गैस बनाता है, दूसरे को नहीं बना, लेकिन उनके पास experts है, expertise है, उनके पास पूरा infrastructure है, तो ongoing production को रोक दिया गया है, अभी तो फिलहाल मतलब halt पे कर दिया हो रहा है, उसके बाद आगे देखोगे, पूरी तरीके से खेल बदल जाएगा, इस वज़े से कई tech company ने, कई smartphone makers ने कई बड़े decision लिये हुए है, जो कि अभी public नहीं हुए है, इंबार गोर्ट आप कह सकते हैं, जो आगे अगले एक दो महीने में, हम tech podcast के जरीए, पिर अप लोग हमारा podcast सुन रहे हैं, वो ये भी anticipate कर सकते हैं कि स्मार्ट फोन बलकी जो अभी मैं बता रहाता है कि चिप वाली जितनी चीज़े हैं, कार हो गई या फिर घर पे रखा हुआ फ्रीज हो गया, कूलर हो गया, AC हो गया, या फिर smart devices जितने सारे हैं, चिप तो सब में लग बहुत बड़ी-बड़ी हैं, और रशिया में, क्योंकि sanctions आप अगर लगा दोगे, तो उसके बाद वो वाला जो impact होगा, वो भी जिलना पड़ेगा, वर्ल्ट, हाँ, exactly, बिल्कुल, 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 अगर आपने बोला, क्योंकि US companies पे उतना pressure जो बन रहा है already, कि मा बहुत सारे देश ऐसे हैं, जिन्हें एक side पकड़नी पड़ेगी, और फिर वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें फसेंगी, तो political जो एंगल है, इसके वो भी, मतलब यह सिर्फ एक tech discussion या सिर्फ एक military discussion नहीं है, बहुत सारी diplomacy, बहुत सारा bureaucracy है, काफे सारी चीज़ें, मतलब जो है कि जैसा मुंजर ने हाँ की चिप शॉर्टेज वगएरा होगी, तो मुझे लगता है, प्राइस तो और भी जादा बढ़ जाएंगे, मोबाइल फोन के, प्रेडिक्ट, अजलब टूर्ली टू स्पेकुलेट की प्राइस एक दम से बढ़ जाएंगे, हाँ, लेकिन जो हो और स्मार्ट फोन बहला है, नहीं नहीं के बजधथा है, लेकिन चाना स्मार्ट फोन थोोन सब्सक 910 हुई है, हमारी इनस्मार्ट फोन ऐ लूडिज receivers थोड़ी हिट हुई है, अब वो सस्ते फोन जो 2019 में 18-19 में 15,000 के मलब अगर आप I used to value performance वाला कुछ comparison करके देखोगे तो अब जो 15,000 के फोन आ रहे हैं और आपको वाले features anyway नहीं मिलते हैं तो कहीं नहीं impact already हुआ है और वह और मतलब of course बैसे situation होगी तो आप हग तक ही जो एक damage control कर सकते हो उसके beyond तो आपको जिनना ही बड़ेगा जो भी है Lastly मुंजर यहां पर इस situation में cryptocurrency की भी जो penetration है वो देखने को मिरी क्योंकि Ukraine उन nations में से है जहां cryptocurrency की adoption rate काफी हाई है और वहां पर अभी relief funds जो है cryptocurrency में raise के जा रहे है तो which is a good thing आपके हिसाब से क्या है बिल्कुल सही है क्योंकि बीच में जो banking service या फिर और सारी चीज़े होती है तो disruption वारी चीज़े ना वो नहीं होगी बट हाँ इस वज़े से काफी चीज़े भी देखने को मिल रही है माला क्रिप्टो करेंसी का मार्केट भी काफी तेजी से कल पर सो मैंने पढ़ा था कि काफी नीची से तेजी से गिर गया जाने के लिए पैसा चाहिए पैसा कहां से आएगा पैसा निकालोगे और लोगों की भी मतलब तो है सिच्वेशन ऐसी बनती है कि फिर दें इन्वेस्टर्स ऑल्स स्टार्ट पुलिंग आउट जैसे मार्केट सेंटिमेंट नेगेटिव बनता है पूरा पूरा फे क्रिप्ट होगा तो वह हमने देखने को मिला कि अगर ऐसी सिच्वेशन में जहां क्राइसिस है तो आपके पास एक क्रेंसी है जहां पर किसी का कोई रोल नहीं है कोई सेंट्रल बैंक साइड नहीं कर रहा तो आपने उसको एक अच्छे कॉस के लिए यूज करा अच्छा त तो यह था मेरा लास्ट सवाल और इसे के साथ मैं होप करूँगी कि जल से जल यह जो सिच्वेशन है वो ठीक हो जाए क्योंकि अगें पैंडिमिक से हम उबरे नहीं थे कि अब एक वार के सिच्वेशन आ गई है तो मुसीबत पर एक और मुसीबत आ चुकी है मैं तो फिलाल बस यह होप करूँगा कि वो अब रश्या कर रहा है जो भी कर रहा है मैं यह होप करूँगा कि जो ऑन गोइंग सिच्वेशन है उसमें टिक कंपनियां जो हैं उन्हें कम से कम अपना एक साइड लेना होगा अभी बीच वीच वाली चीज़ें नहीं है ठीक ह यह मैं नहीं कर सकता अगले चार दिन के बाद वो अगर कदम उठाए तो हो सकता है कि काफी देर हो जाए बट एट इस पॉइंट अफ टाइम मुझे लगता है कि वो डिफरेंसे कर सकती है टेक कंपनियां और ऐसा नहीं है कि लोग नहीं ले रहे हैं मतलब टेक के कप से निकाल दिया जो तो बारी है टेक कंपनियों की कुछ बड़ा करने के लिए और फेस्बूक गूगल ये दोनों से सबसे ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि आइड वैड का भी बहुत बड़ा कंपा चम्तलब ये बहुत अपना बेसिक चीज़ है कर दो कि यह कोई दिख आप चांस है आप ये भी स्टैंट ले सकते हो ना मतलब ये हैपोथेनिकल नहीं है मतलब ठीक है लोग लग सकता है ठीक है ट्विटर ब्लॉक कर दिया के ट्विटर ने काम करेग भाई आपने यह भी सोचना होगा कि misinformation यह आपने सर्फ लोग नहीं इसा नहीं होगा कि war situation में सर्फ जो लोग है वो tweet डाल के या कुछ प्रवोग कर रहे हैं आपके जो political leaders है जो आपके political parties के spokesperson है उनका भी उनके ओपर भी pressure होता है इस war situation में एक ऐसा message spread करने का जहां पर उनकी country की image ठी और भी दूसरे influential जो figures है they try to create a global image और वो भी आप देखने हैं कि यह उसकी वज़े से sentiment ना बतले लोगों का तो बहुत सारे layers है और बहुत सारे layers है और हर बार भासन में यह बोलने का we are making this world a better place ठीक है तो यह फिर बोलने का कोई मतलब नहीं रहे जाए था ना बेटर प्लेस तो खेर बना नहीं रहे हो जाए चलिए बढ़ते हैं हमारे tech tip के तरफ तो आज का जो tech tip है वो भी काफी interesting सा और helpful सा है कि अगर आपकी phone की screen तूट जाए जैसा मेरे साथ lockdown में हुआ था तो आप data कैसे recover कर सकते हैं तो यहाँ पर भी कुछ situations involved है जैसे पहले अगर आपकी phone की screen तूट जाए और touch काम करें तो आप USB port के थूट अपना सारा जो data है वो computer में transfer कर सकते हैं दूसरा situation कि अगर आपकी phone की screen तूट जाए और touch भी ना काम करें यह situation मेरे साथ हुई थी तो यहाँ पर आपको करना यह है कि आपको अपना backup हमेशा on रखना होगा तो आप अपने Google Drive या अगर आप Apple user है तो अपने iOS cloud से जाकर अपना डेडली situation है जहाँ आपका phone पूरा blackout हो जाए screen नहीं ना on हो तब आपको phone की screen ठीक करवाने पड़ेगी तो यह था आज का tech tip of the day मेरे साथ तो नहीं हुआ है लेकिन होता है यह समस्चा मतलब मेरे कई जानने वालों के साथ हुई है कभी कई रखे रखे है मतलब बहुत time रखा रहा पर जब चालू हो गया तो चला ही नहीं हो आहां बिल्कुल रिविव के कई सारे फोन ऐसे हुए तो बैटरियां फूल जाती है कोई इस टा ओनी होता अभी वह पास ऐसे कुछ फोन से रिविव वाले जो comparison कर लेकर ने कर लेकर में उठाया और वो देखा स्टार्टी नहीं हो रहा तो वोता है यह चीज बिल्फुल अब अब आपना हो तो उसका भी डेटा रिकवर किया जा सकता है जिसके बार हम कभी और बता देंगे तो आपको हमारा एपिसोड कैसा लगा वो हमें लेकर ज़रूर बताएगा और आप हम ट्वीट भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर हैंगल पर तो विल्मीट यू नेक्स ताइम बबाई हेलो डॉक्टर आज तक रेडियो की एखास सिरीज है जिसमें हम आपकी सेहत से जुड़े टॉपिक्स पर काम की जानकारी आप तक पहुँचाते हैं स्पेशलिस्ट डॉक्टरों से बात करके यानि अलग-अलग बीमारियों पर मशूर डॉक्टरों का ज्यान उनकी सलाह घर बैठे आप तक पहुँचती है हर मंगलवार सुबह आज तक रेडियों पर